नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल तेजसमदान पर आज हम बनाएंगे पनीर की भुर्जी आगे बढ़ने से पहले प्लीज सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल चलिए बनाते हैं पनीर की भुर्जी पनीर की भुर्जी बनाने के लिए हमें चाहिए होगा प्याज, टमाटर, शिम्ला मिर्च, पनीर मैंने यहां घर पर बना पनीर लिया है जिसे की मैंने दूद्स से बनाया है सबसे पहले रिफाइंड ओयल लें, इसे गरम करें, इसमें कटा हुआ प्याज और शिम्ला मिर्च डालें और इसे अच्छी तरह से भूल लें जब प्याज और शिम्ला मिर्च अच्छी तरह से भूल जाएं, उसमें कटा हुआ टमाटर डाल दें और पांच मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से पका लें आप देख सकते हैं कि टमाटर प्याज और शिम्ला मिर्च अच्छी तरह से भूल चुकी है अब इसमें हल्दी पाउडर, लाल मेड पाउडर, नमक और गरम मसाला डाल दें और इसे अच्छी तरह मिला लें मसाले को 2-3 मिनट तक भूल लें अब इसमें पनीर डाल दें और अच्छी तरह मिला लें लगातार हिलाते हुए इसे 3-4 मिनट के लिए पकाएं पनीर की भूर्जी बन कर खाने के लिए त्यार है मसाले को थाता ये और अच्छी तरह मिला लें आप बन के लिए प्राप्षार लें झाल झाल झाल